हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर एक बारी फिर। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अगर आप भी एक अच्छा बॉडी वॉश ढूंढ रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। मैंने अभी थोड़े दिन पहले ही विवेल का एक बॉडी वॉश मंगवाया था जो अब मेरे पास आ गया है, तो उसका ही रिव्यू मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रहा हूँ। तो ये जो बॉटल है ये कुछ इस तरीके की बॉटल में आता है, विवेल का जो बॉडी वॉश होता है। तो सबसे पहले थोड़ा सा बॉटल को मैं आपको पास ला के दिखा देता हूँ। तो आप देखेंगे कुछ इस तरीके की बड़ी ट्रेंडी लुक की इसकी बॉटल है। काफ़ी डिफरेंट लुक बॉटल का दिया गया है। जो नॉर्मल हमारी राउंड बॉटल आती है या सिलेंडर टाइप शेप में जो बॉटल्स आती हैं उससे उसके अलावा इसमें काफ़ी अच्छा इनोवेटिव लुक दिया गया बॉटल का। देखने में बहुत ही अच्छी लगती है, ऐसा लगता है जैसे किसी पाउडर वगैरह की बॉटल है। हालांकि बहुत ही कूल लगती है देखने के अंदर। तो ये तो है इसकी बॉटल की शेप। अगर कलर की बात करें तो यहाँ पे वाइट कलर दिया गया है और यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट you know matching की गई है। स्काई ब्लू टाइप का ये कलर है, उसके साथ इसकी मैचिंग की गई है। अब अगर वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे मिंट एंड कुकुम्बर का ये वेरिएंट है। और अगर प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ ऊपर मेंशन किया गया है एटी रुपीज़ का इस ये जो बॉटल है ये एटी रुपीज़ की है। और यहाँ पे विवेल की ब्रांडिंग की गई है। अगर इसका जो वेरिएंट है इसकी बात करूँ तो यहाँ पे मिंट प्लस कुकुम्बर का ये जो वेरिएंट है जो मैंने मंगवाया था, और नीचे जो इसकी कंपनी है उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है आईटीसी की। 200 हंड्रेड एम एल का ये जो पैक है। और इसमें यहाँ पे सबसे अच्छी बात ये भी मेंशन किया गया कि अगर आप एक एवरेज वॉश लेते हैं तो अराउंड 50 प्लस वॉशेस आपको इस इससे मिल जाती हैं। थोड़ा पीछे की तरफ अगर मैं बॉटल को आपको दिखाऊं तो थोड़ा पास ला के मैं आपको एक बारी दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे भी क्वांटिटी वगैरह की इन्फॉर्मेशन दी गई है, वॉल्यूम वगैरह की इन्फॉर्मेशन दी गई है। सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है, थोड़ा पास ला के आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से आपको इसको यूज़ करना है। तो इसको बहुत सिंपल है यूज़ करना, मैंने भी इसको कई बार पहले भी यूज़ किया है। और इस बॉटल को जब मैंने मंगवाया उसके बाद ही मैं आपके साथ ये रिव्यू शेयर कर रहा हूँ। तो बहुत ही अच्छा Product है और बहुत ही जेंटल आपको बॉडी वॉश देता है। तो इसको यूज़ ऐसे करना है कि अगर आपके पास लूफ़ा है तो आपको उसको गीला कर लेना लूफ़ा को, और उसके ऊपर इसकी दो तीन ड्रॉप्स डालनी है। और उसके आ, आ, उसके बाद आपको सिंपली इसको मसाज करना है और जिससे कि अच्छे से झाग बन जाए, अपनी बॉडी के ऊपर मसाज करना है और उसके बाद धीरे धीरे अपनी बॉडी को इसको स्क्रब करना है। तो उसके बाद स्क्रब करने के बाद आपको इसको धो देना है। कुछ इस तरीके से आपको इसको यूज़ करना है। थोड़ा पास ला के मैं आपको दिखा रहा हूँ ताकि एक बार आप ही प्रोसेस को समझ पाएँ। मैंने इसको करीबन पहले भी एक महीने तक यूज़ किया और मेरे को बहुत अच्छा इसका रिजल्ट लगा। बहुत ही सूदिंग हो जाती है इसको यूज़ करने के बाद, जो आपकी स्किन है उसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा सूदिंग हो जाता है। अगर इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो वो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले यहाँ पे क्वेश्चन भी दिया गया है कि इसको सिर्फ एक्सटर्नली आपको यूज़ करना है और इस Product को अपनी आइज़ के से के कांटेक्ट में नहीं आने देना है, और अगर ऐसा होता है तो आपको अपनी आइज़ को एकदम से वॉश कर लेना है। और अगर यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो एक्वा है, लॉरिक एसिड है, पोटेशियम क्लोराइड है और बाकी काफ़ी सारे इसमें एसिड वगैरह यूज़ किए गए हैं, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है। आप देखेंगे काफ़ी लंबी इसकी लिस्ट है यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स की। तो अगर आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके भी लिस्ट को देख सकते हैं। हालांकि ये एक आयुर्वेदिक Product नहीं है, एक कमर्शियल Product है, लेकिन इसका रिजल्ट बहुत अच्छा लगा मुझे। मैंने भी काफ़ी टाइम जैसा बताया इसको यूज़ किया है। और इसके अलावा नीचे यहाँ बताया गया ये बॉडी वॉश है और यहाँ पे नीचे मार्केटिंग वगैरह की इन्फॉर्मेशन इस तरफ दी गई है। तो ये कुछ इस तरीके का इसका पैक होता है। अब एक बारी मैं आपको अंदर से एक्चुअल Product भी निकाल के दिखा देता हूँ कि किस तरीके से एक्चुअल Product लगता है। तो अगर एक्चुअल Product की बात करूँ तो आपको थोड़ा पास ला के अगर मैं दिखाऊँ तो ये कुछ इस तरीके से दिखता है एक्चुअल Product और काफ़ी क्रीमिश इसका टेक्सचर है और जब भी आप इसको वेट लूफा के ऊपर डालते हैं तो उससे काफ़ी आसानी से झाग बन जाता है। ऐसा नहीं होता कि आपको झाग बनने में देर लगेगी या बहुत कम झाग बनता है। उसके बाद जब आपको, जब आप इसको अपनी बॉडी पे रब करेंगे तो बहुत ही अच्छे तरीके से आप बहुत ही क्रीमी टेक्सचर ये प्रोड्यूस करता है, जिससे कि आपको एक बहुत अच्छी वॉश मिलती है। और इसकी अगर फ्रेगनेंस की बात करूँ, बहुत ही अच्छी कुकुम्बर जैसी इसकी फ्रेगनेंस आती है, बहुत ही अच्छा इसकी फ्रेगनेंस है, बहुत ही सूदिंग इसकी फ्रेगनेंस है। तो ये था इसका कुछ you know overview. अगर आपके मन में इस वीडियो को लेके कोई सवाल है दोस्तों तो आप हमारे कमेंट सेक्शन पर जाकर भी हमसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों।